दोस्तों, एनिमल्स का group is a huge group of organisms. उनकी बॉडी में कोई भी पार्ट ले लो, उनमें डिफरेंट टाइप्स की TISSUES प्रेजेंट होती हैं और सबका अपना अपना एक फिक्स फंक्शन होता है, जो जब सारी TISSUES परफॉर्म करती हैं तब कहीं जाके एनिमल्स अपने लेवल पे फंक्शन कर पाते हैं। इन्हीं TISSUES के बारे में जानेंगे इस सेशन के हमारे टॉपिक ANIMAL TISSUES में। चलिए बात शुरू करते हैं। बात सबसे पहले शुरू करेंगे ANIMAL TISSUES टर्म से। अब यहाँ पे TISSUES के बारे में तो आप ये ऑलरेडी जानते ही होंगे कि tissue is a group of cells that specialize in one main function. Basically tissue किसी भी ऑर्गेनिज्म में वो एक टाइप के सेल्स हैं जो अपना कोई एक स्पेशलाइज काम करते हैं, ऐसा काम जो कोई और टाइप के सेल्स उतने अच्छे से कर ही नहीं सकते। इन्हीं TISSUES की बात जब हम एक specific group of organisms animals के बारे में करें तो इसमें एक बात और देख सकते हैं जो कि सिर्फ इसी ग्रुप के ऑर्गेनिजम्स में दिखती है, which is that most of the tissue in animal body is living tissue, whereas there is only some tissue that is dead tissue. यानी कि एनिमल्स के बॉडी में आने वाली मैक्सिमम टिश्यू लिविंग होती है। इस बात का रीज़न देखें तो वो ये है कि एनिमल्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो मूवमेंट काफ़ी करते हैं। इनफैक्ट पूरे दिन उनका कुछ ना कुछ मूवमेंट रहता है, जैसे कि फूड की सर्च से रिलेटेड मूवमेंट होना या फिर उस फूड को खाने से रिलेटेड मूवमेंट करना। ऐसे बहुत से मूवमेंट होते हैं एनिमल्स की बॉडी में। आज हम इसी ग्रुप यानी कि ANIMAL TISSUES के बारे में नॉलेज गेन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एनिमल्स में जितनी भी TISSUES exist करती हैं वो अलग-अलग टाइप की होती हैं, based on basically three things. पहली चीज़ कि वो दिखती कैसी हैं, दूसरी बात कि वो लोकेटेड कहाँ पे होती हैं, और तीसरी बात कि वो बॉडी के लिए क्या फंक्शन परफॉर्म करती हैं। इन्हीं तीनों फैक्टर्स के बेसिस पे टोटल बॉडी में आने वाली जितनी भी ANIMAL TISSUES हैं उनको चार बड़ी कैटेगरीज में बांटा जाता है। सबसे पहले इसमें बात करेंगे EPITHELIAL TISSUE के बारे में। दिखती है कुछ ऐसी है, डिस्क्राइब इसको करें तो it's tightly packed cell layers resting over a basement membrane. Tightly packed cell layers यानी कि सेल्स बहुत पास पास होते हैं इनमें, और फिर वो सेल्स exist करते हैं एक के बाद एक आने वाली लेयर्स में, और फिर इन्हीं सब सेल लेयर्स के बिल्कुल नीचे ये वाला पार्ट आता है जिसको कहा जाता है बेसमेंट मेम्ब्रेन। पहचान देख ली इस टिश्यू की, लोकेशन देखें इसकी तो it is located on external body parts as well as on the lining of most of the organs inside the body. यानी कि एक तो बॉडी के बाहर की साइड आती है, प्लस बॉडी के अंदर आने वाले कई सारे डिफरेंट ऑर्गन्स उनकी लाइनिंग पे यानी कि उनकी बाउंड्री पे भी आती है टिश्यू। स्पेसिफिक एग्जाम्पल से समझेंगे, एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स की बात करें तो स्किन यहाँ पे सबसे मेजर एग्जाम्पल है इस टिश्यू का। फिर बॉडी में अंदर की तरफ जाएं तो बहुत से आने वाले ऑर्गन्स की लाइनिंग पे आती है, जैसे कि माउथ की लाइनिंग पे आती है, या फिर ब्लड वेसल्स जो कि एक ह्यूज नेटवर्क है उनकी लाइनिंग पे भी आती है, या फिर एक मेजर ऑर्गन हार्ट उसकी लाइनिंग पे आती है, या फिर इंटेस्टाइन्स उनकी भी लाइनिंग पे आती है। ये सभी वो एरियाज हैं जिनकी लाइनिंग पे EPITHELIAL TISSUE प्रेजेंट होती है। इन सभी लोकेशंस में अगर हम EPITHELIAL TISSUE के फंक्शन की बात पे आएँ तो वो कुछ ऐसा है जिसको हम इसके क्लोजली पैक्ड स्ट्रक्चर से भी शायद गैस कर सकते थे।
It is to provide covering to external body parts and to each body organ, thus also separating different body organs from each other. यानी कि एक्सटर्नल बॉडी को और बॉडी में आते बहुत से ऑर्गन्स को एक कवरिंग देने का काम करती है EPITHELIAL Tissue, जिससे कि होता यह है कि उन सब पार्ट्स को एक अपनी अलग स्पेस मिल जाती है। ऑल्सो इस कवरिंग से होता यह भी है कि बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स को एक प्रोटेक्शन भी मिलती है। जैसे मान लो अगर बॉडी में किसी ऑर्गन में कोई डिजीज़ अटैक करती है तो वो डिजीज़ अब इस ऑर्गन के पास आने वाले किसी और ऑर्गन को उतना ईजिली अटैक नहीं कर सकती, क्योंकि ऑर्गन में कवरिंग होने की वजह से अब वो वहाँ तक उतना ईजिली पहुँच ही नहीं सकती। तो ये तो बात हो गई इस टिश्यू में आने वाली सेल लेयर्स के फंक्शन की। फिर इसके नीचे ये जो बेसमेंट मेम्ब्रेन आता है, इसका भी अपना एक रेलेवेंस होता है। ये EPITHELIAL Tissue के लिए एक हेल्पर का काम करती है by doing minor but important task. Task like इससे ऊपर आने वाली सेल लेयर्स तक न्यूट्रिएंट्स लेके जाना, जिससे कि उनको पोषण मिलता रहे। फिर बाद में उन्हीं सेल लेयर से जो वेस्ट निकले उसको वापस लेके जाना, ताकि टिश्यू में क्लेनलीनेस बनी रहे। एंड थर्डली ऊपर आने वाली सेल लेयर्स को neural and hormonal signals transmit करना। न्यूरल सिग्नल्स यहाँ पे आते हैं नर्वस सिस्टम से और हार्मोनल सिग्नल्स आते हैं एंडोक्रीन सिस्टम से। काम इन सिग्नल्स का होता है कि बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को पता लग जाए कि उन्हें क्या रिस्पॉन्स करना है। इन तीनों ही मेजर टास्क को करता है बेसमेंट मेम्ब्रेन। EPITHELIAL Tissue पे अब एक लास्ट बात और जानेंगे। ये एक ऐसी टिश्यू है जो वेस्कुलर नहीं होती, मींस कि इसमें ब्लड वेसल्स प्रेजेंट नहीं होती। अब क्योंकि इसमें ब्लड वेसल्स नहीं होती तो एक सीधा सा सवाल आता है कि फिर इस टिश्यू को इसका प्रॉपर न्यूट्रिशन कहाँ से मिलता है। न्यूट्रिशन इसको मिलता है एक ऐसी टिश्यू से जो इस पूरी टिश्यू के बिल्कुल नीचे exist करती है, जो कि होती है second major type of animal tissue, नाम जिसका होता है CONNECTIVE Tissue। इस टिश्यू में जितने भी सेल्स आते हैं वो एक एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स नाम के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होते हैं। एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स एक तरह का नॉन लिविंग स्ट्रक्चर होता है जो दो आइटम से बनता है, protein fibres and a ground substance. Now as the name shows, protein fibres में कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम यहाँ पे देख भी सकते हैं। ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स यहाँ पे प्रोटीन्स ही हैं। और वहीं पे ग्राउंड सब्सटेंस की बात करें तो ये वो सारा सब्सटेंस है जिसको हम यहाँ पे वाइट कलर से देख सकते हैं। ये उस सारी स्पेस में आता है जो इस टिश्यू में सेल्स और प्रोटीन फाइबर्स के अलावा exist करती है। बेसिकली ये ग्राउंड सब्सटेंस इस पूरी टिश्यू का एक बेस यानी कि फाउंडेशन बनाता है। फिर इस टिश्यू की लोकेशन की बात करें तो ये लोकेटेड होती है बॉडी में हर एक ऐसे एरिया में जो एक पार्ट को दूसरे पार्ट से CONNECT करता है। जैसे कि बॉडी में जितनी भी फैट टिश्यू यानी कि चर्बी, ये वाइट वाला मटेरियल प्रेजेंट है, वो CONNECTIVE Tissue है। फिर बॉडी में जितनी भी टेंडन्स हैं जिनको आप यहाँ देख सकते हो, वाइट कलर वाले ये स्ट्रक्चर्स जो बेसिकली मसल्स को बोन से CONNECT करते हैं, ये भी CONNECTIVE Tissue ही हैं। और फिर बॉडी में जहाँ पे भी कार्टिलेज आता है जो मेनली आता है in parts like nose, ear, trachea, जो बेसिकली बोन्स होती हैं एक सॉफ्टर फॉर्म की, ये भी CONNECTIVE Tissue ही हैं।
टॉपिक के आधे रास्ते के पॉइंट पे आ चुके हैं हम, ब्रेक लेना है तो this is the point where you can take a break. अब इन सभी लोकेशंस जिनकी हमने अभी तक बात करी, इनमें CONNECTIVE Tissue जो मेजर फंक्शन परफॉर्म करती है वो तो अब तक आप शायद जान चुके होंगे। It is to connect different parts to each other, यानी कि बॉडी में जब भी एक पार्ट को दूसरे से CONNECT करने की बात आएगी तो वहाँ पे CONNECTIVE Tissue ही आएगी। जितनी भी लोकेशन हमने अभी तक देखी, फैट टिश्यू की बात हो तो वो स्किन और इंटरनल ऑर्गन्स को CONNECT कर रही थी, टेंडन्स की बात हो तो वो मसल्स को बोन से CONNECT कर रही थी, और कार्टिलेजेस की बात हो तो वो भी जॉइंट को बोन से CONNECT ही कर रही थी। ये तो हो गया फंक्शन टिश्यू का। इसी टिश्यू में प्रेजेंट प्रोटीन फाइबर्स का स्पेसिफिक रोल देखें तो वो होता है to provide stability via the proteins present in it, यानी कि प्रोटीन फाइबर्स इस पूरी CONNECTIVE Tissue को एक स्टेबिलिटी, एक स्थिरता देने का काम करती है। ये काम लॉजिकल भी है क्योंकि CONNECTIVE Tissue जो भी कनेक्शंस बनाएगी बॉडी में, उन कनेक्शंस का स्ट्रांग होना तो ज़रूरी होगा ही, वरना तो वो इजीली ब्रेक हो जाएंगे। काम ये होता है दो प्रोटीन फाइबर्स की मदद से, एक दूसरे से अलग-अलग टाइप के होते हैं ये। एक होता है कोलेजन, एक ऐसा प्रोटीन फाइबर है जो स्ट्रेंथ यानी कि ताकत देने का काम करता है, और दूसरा है इलास्टिन। ये एक ऐसा प्रोटीन फाइबर है जिसका मेन काम स्ट्रेंथ नहीं बल्कि इलास्टिसिटी प्रोवाइड करना होता है। इसी तरह से ये दोनों फाइबर्स मिलकर स्ट्रेंथ और इलास्टिसिटी का एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करते हैं बॉडी के सभी CONNECT पॉइंट्स पे, और इसके साथ हो जाती है CONNECTIVE Tissue की बात पूरी। CONNECTIVE Tissue के बाद अब तीसरी टाइप ऑफ ANIMALTISSUES की बात पे आते हैं, it is the MUSCLE TISSUE। ये टिश्यू ऐसी टिश्यू है जो बॉडी में काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में exist करती है, दिखती है कुछ ऐसी है। सेल्स इस टिश्यू के कहलाए जाते हैं मसल फाइबर्स। इसको ध्यान से देखें तो इसमें आने वाली मसल्स के स्ट्रैंड्स यानी कि रेशे देख सकते हैं हम। शेप इस टिश्यू के सेल्स का होता है इलोंगेटेड यानी कि खिंचे हुए होते हैं ये, और कॉम्पोजिशन की बात हो तो इसके फाइबर्स बनते हैं from a specific kind of proteins, contractile proteins, जिनमें आते हैं दो major proteins, actin and myosin. अगर CONNECTIVE Tissue का ध्यान करो तो उसमें भी दो प्रोटीन्स थे, फर्क ये था कि वहाँ पे दूसरे दो प्रोटीन्स आते थे। फिर इस टिश्यू की लोकेशन की बात पे आए तो ये बॉडी में दो तरह के areas, voluntary as well as involuntary, दोनों में ही आती है। वॉलेंट्री एरियाज ऐसे एरियाज जिनको हम अपनी मर्जी से मूव कर सकते हैं, जैसे कि जॉ, कितनी सारी मसल्स होती हैं हमारे जॉ में, या फिर नेक का एरिया, इसमें भी देखो तो कितनी सारी मसल्स exist करती हैं, या फिर इसके बाद बॉडी के बड़े-बड़े पार्ट्स जैसे कि लिम्स यानी कि लेग्स एंड आर्म्स के एरियाज, इनमें तो बहुत ही बड़ी-बड़ी मसल्स आती हैं। ये सबके सब एग्जाम्पल्स MUSCLE TISSUE के ही हैं जिनका यूज़ हम डेली लेवल पे करते हैं। फिर दूसरी तरफ इनवॉलेंट्री मसल्स की लोकेशंस की तरफ देखें तो वहाँ पे तो जितने भी मेजर ऑर्गन्स हैं जिनमें मूवमेंट होता है मसल्स का, ऑर्गन्स जैसे कि हार्ट पूरे दिन मसल मूवमेंट है, या फिर लंग्स फुल डे ब्रीदिंग का मूवमेंट, या फिर smaller organs like food pipe और द विंड पाइप, इन सब में भी मसल्स exist करती हैं।
ये सबके सब एरियाज MUSCLE TISSUE की मदद से ही बनते हैं। अब इन सभी लोकेशंस में जिनकी हमने अभी तक बात की, इनमें MUSCLE TISSUE जो मेजर फंक्शन परफॉर्म करती है, जो कि सारे एग्जाम्पल्स में देख भी सकते हैं हम, वो होता है टू प्रोवाइड मूवमेंट कैपेसिटी, यानी कि मूवमेंट करने की जो काबिलियत है बॉडी के अलग-अलग एरियाज में, वो सबका सब मूवमेंट MUSCLE TISSUE ही प्रोवाइड करती है। ये मूवमेंट सारी बॉडी में पॉसिबल होता है और पॉसिबल ये होता है इस टिश्यू में आने वाले उन दो प्रोटीन से जिनकी हमने बात की थी, एक्टिन एंड मायोसिन। ये दोनों ही प्रोटीन्स जब जब एक स्पेसिफिक फॉर्मेशन में शॉर्टन और इलोंगेट होते हैं, यानी कि छोटे और लंबे होते हैं साइज में, and at the same time काम करते वक्त ये दोनों एक दूसरे पे स्लाइड करते हैं, तब कहीं जाके एक मसल में मूवमेंट पॉसिबल हो पाता है। इसके साथ हो जाती है MUSCLE TISSUE की कहानी पूरी। टॉपिक के लास्ट पार्ट में एंटर हो रहे हैं अब हम। MUSCLE TISSUE के बाद लास्ट टाइप ऑफ टिश्यू जो आती है अंडर ANIMAL TISSUE, वो होती है NERVOUSTISSUE। ये एक्चुअली एक ऐसी टिश्यू है जो स्पेस तो कम लेती है बॉडी में, बट प्रेजेंट फिर भी ये पूरी बॉडी में होती है। कॉम्पोजिशन देखें इसका तो इसमें दो तरह के सेल्स आते हैं। एक होते हैं न्यूरॉन्स, मेजर सेल्स होते हैं इस टिश्यू के। As you can see branched form में exist करते हैं ये, जैसे पेड़ की शाखाएं निकलती हैं कुछ वैसे ही ब्रांच लाइक स्ट्रक्चर्स निकलते हैं इनसे भी। फिर दूसरे सेल्स जो आते हैं NERVOUSTISSUE में वो होते हैं ग्लायल सेल्स। सेकेंडरी या फिर लेस कॉम्प्लेक्स सेल्स होते हैं ये। ये एक टाइप के नहीं बल्कि कई सारी डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, जैसा कि हम यहाँ पे देख भी सकते हैं। ये ग्लायल सेल्स न्यूरॉन्स को असिस्ट करने का काम करते हैं। फिर लोकेशन देखें इस टिश्यू की तो नर्वस सिस्टम नाम का जो ऑर्गन सिस्टम है बॉडी में, उसके सभी पार्ट्स में प्रेजेंट होती है ये। पार्ट्स जैसे कि brain, which is the major organ in nervous system, उसमें आती है। फिर ब्रेन से नीचे स्पाइनल कॉर्ड नाम का पार्ट, उसमें भी आती है। और फिर लास्ट पार्ट नर्व्स, जो थ्रेड्स की फॉर्म में exist करता है, ये वाला पार्ट है, इसमें भी प्रेजेंट होती हैं। इन सभी लोकेशंस में NERVOUSTISSUE का मेजर फंक्शन देखें तो it is to receive stimuli and then act based on that stimuli, यानी कि एनवायरनमेंट से जो भी स्टिमुलस मिलता है बॉडी को, जो कि अलग-अलग फॉर्म्स में मिलता है, light, sound, smell, taste, touch, इन सबको ही रिसीव करता है नर्वस सिस्टम इस टिश्यू के थ्रू, और फिर उस स्टिमुलस को ब्रेन तक लेके जाता है, जो कि पॉसिबल होता है इस टिश्यू में आने वाले न्यूरॉन्स के एक ह्यूज नेटवर्क के थ्रू। और फिर ब्रेन जब स्टिमुलस को एनालाइज करता है और उसके बेस पे एक रिस्पॉन्स जनरेट करता है, तो वो उस रिस्पॉन्स को इसी टिश्यू में आने वाले न्यूरॉन्स के थ्रू बॉडी की रिस्पेक्टिव मसल्स तक भेजता है, ताकि बॉडी की मसल्स अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्स दे सके। ये मेन काम है इस टिश्यू का। इस पूरे काम में ग्लायल सेल्स के रोल की बात करें तो वो एक सपोर्टिंग रोल करते हैं, कुछ वैसा ही रोल जैसा बेसमेंट मेम्ब्रेन EPITHELIAL TISSUE के लिए करता था, यानी कि ग्लायल सेल्स न्यूरॉन्स को न्यूट्रिएंट सप्लाई करते हैं और न्यूरॉन्स के वेस्ट प्रोडक्ट्स जैसे कि जो भी डेड सेल्स न्यूरॉन्स से बनते हैं प्लस जो भी बैक्टीरिया बनता है उसको रिमूव करने का पूरा काम भी ग्लायल सेल्स के थ्रू ही होता है। इसी डिटेल के साथ हो जाती है बात पूरी NERVOUSTISSUE के ऊपर।
इसी के साथ हो जाती है बात हमारी कंप्लीट इस टॉपिक के ऊपर। टॉपिक को आप बाद में रिवाइज कर सकें उसके लिए आप ये टॉपिक रिवीजन शीट यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप टॉपिक पे खुद को टेस्ट करना चाहते हैं तो आप ये वाली टॉपिक क्वेश्चन शीट यूज़ कर सकते हैं। तो टॉपिक के सक्सेसफुल कंप्लीशन पे कॉन्ग्रेचुलेशंस टू यू। चैनल आपको अपनी स्टडी के लिए यूज़ करना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नए टॉपिक्स के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें उसके लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। एंड लास्टली इस टॉपिक के बाद आने वाले नेक्स्ट टॉपिक का लिंक है ये, इसको आप अभी स्टार्ट करते हैं तो बीच में एक ब्रेक ज़रूर ले लें। मिलते हैं अगले टॉपिक में।